दोस्तों, अगर आपने bpsc tre 3.0 का एग्जाम दिया है तो आप सभी के लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट अपडेट है। काफ़ी अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे थे इसको लेकर के, जैसा कि जो मांग चल रही है दोस्तों आपका रिजल्ट से पहले डीवी कराने को लेकर के, तो जब तक आप इसे पहले से रेडी नहीं रखेंगे तो उस टाइम आप कुछ नहीं कर पाएंगे। आप सिलेक्टेड हो करके भी जो है कुछ ना कुछ वजह से जो है रह जाएंगे, तो इस वजह से आपको ये सारी चीज़ें, ये नॉलेज होना ज़रूरी है। सबसे पहले दोस्तों, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख भी पा रहे होंगे, ये डॉक्यूमेंट्स नहीं तो डीवी काउंसलिंग से बाहर, और ये सारी चीज़ें जो है ये ऑफिशियल, जो bpsc की तरफ से जारी की गई, जो जानना आपको बेहद ज़रूरी है। दूसरा, अदर स्टेट अभ्यर्थियों के कमेंट थे कि मैम हम अदर स्टेट से हैं तो क्या-क्या हमारे लिए जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं वो क्या-क्या लगेंगे। और दोस्तों वहीं पे बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं, बीएड वाले, डीएलएड वाले, सीटेट वाले भी, जिनके जो अभी सर्टिफिकेट, उनका कहना है कि मैम रिजल्ट तो आ चुका है बट अभी सर्टिफिकेट नहीं मिला है, उनकी डिग्री जो है नहीं मिली है, तो क्या जो है वो रिजल्ट के बेस पर जो है वहाँ पे वेरिफिकेशन करवा सकते हैं, उससे कोई इशू तो नहीं होगा। इस तरह के काफ़ी डॉक्यूमेंट से रिलेटेड उनके कमेंट आए हुए हैं। तो यहाँ पे सब कुछ जितने भी दोस्तों होंगे ए टू जेड आपके क्वेश्चन थे, मैंने यहाँ पे सब कुछ लिया है और अब जो है हम लोग पूरा डिटेल देखने वाले हैं। तो आप सब बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक बिना स्किप कर। दोस्तों नए हो चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि इसी तरह की ऑथेंटिक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंचती रहे। सबसे पहले दोस्तों जो ये चेकलिस्ट है उनकी तरफ से, bpsc की तरफ से ही जारी की गई है और इसमें सारी चीज़ें आप क्लियर समझ सकते हैं। दसवीं का जो है अगर हम बात करें डीवी की, तो दोस्तों देखिए सबसे पहले आप ये जान लीजिए, अगर डीवी पहले भी होगी तब भी जो है आपको वही चीज़ें चाहिए, और अगर डीवी बाद में भी होगी तब भी जो है बहुत ज़्यादा रिजल्ट के बाद बहुत ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा। दो से तीन दिन के अंदर ही आपको जो है डीवी के लिए बुला लिया जाएगा, काउंसलिंग स्टार्ट कर दी जाएगी। जैसा अगर आपने bpsc tre 3.0 में देखा होगा, सॉरी टू, टू पॉइंट जीरो में देखा होगा, तो उसमें जो है पच्चीस को आपका रिजल्ट जारी किया गया था और जो है उसके तुरंत बाद सत्ताईस से जो है डीवी स्टार्ट हो गई थी, काउंसलिंग स्टार्ट हो गई थी। तो रिजल्ट हो या डीवी पहले हो या बाद में हो, आपको टाइम उतना ही मिलना है, इसलिए आप ये सारी चीज़ों को रेडी रखिएगा। यहाँ पे जो चेकलिस्ट है फर्स्ट पे आप देख पा रहे होंगे, दसवीं का आपका अंक पत्र होना चाहिए, दसवीं का मूल प्रमाण पत्र होना चाहिए, बारहवीं का अंक पत्र, बारहवीं का मूल प्रमाण पत्र, वहीं स्नातक अंक पत्र, स्नातक मूल प्रमाण पत्र या औपबंधिक प्रमाण पत्र। अब यहाँ पे बहुत से अभ्यर्थियों के कमेंट आते हैं कि मैम मेरा जो है ग्रेजुएशन का जो है अभी तक डिग्री नहीं आई है, तो क्या हम प्रोविजनल से काम चला सकते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे साफ तौर पे इसलिए मेंशन किया गया, अगर नहीं है तो नहीं ले जाना है, ठीक है। दूसरा आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप प्रोविजनल भी लगा सकते हैं। यहाँ पे स्नातक मूल प्रमाण पत्र या औपबंधिक प्रमाण पत्र अगर नहीं है तो नहीं ले जाना है। स्नातकोत्तर अंक पत्र पेपर टू के लिए है, स्नातकोत्तर मूल प्रमाण पत्र या औपबंधिक प्रमाण पत्र ये पेपर टू के लिए अगर नहीं है तो नहीं ले जाना है, ठीक है। बीएड और डीएलएड अंक पत्र आपका होना जरूरी है। बीएड डीएलएड मूल प्रमाण पत्र या औपबंधिक प्रमाण पत्र अगर नहीं है तो नहीं ले जाना है।
प्रोविजनल को लेकर के बहुत सारे अभ्यर्थियों के कमेंट आए थे कि मैम प्रोविजनल लगा सकते हैं क्या? दोस्तों बिल्कुल लगा सकते हैं। मैं तो कहूँगी कि आप जो जो पॉसिबल हो आप उतना करिए, ताकि वहाँ पे किसी वजह से आपको परेशान ना किया जाए या आपको ये ना बोला जाए कि आपका ये डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट नहीं है, आप बाद में आइए या फिर ऐसा नहीं हो सकता। आप जो है जो जो पॉसिबल है आप उसे लेकर के जाइएगा। जाति प्रमाण पत्र आरक्षित अभ्यर्थियों के लिए है, वहीं आवासीय प्रमाण पत्र जो है आरक्षित अभ्यर्थियों के लिए, दिव्यांगता प्रमाण पत्र जो है पीएच अभ्यर्थी। अब यहाँ पर अगला पॉइंट जो आप लोग देख पा रहे होंगे, मूल आधार कार्ड एवं आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है वो मोबाइल भी लेकर के जाना है। यानी जो आपका आधार कार्ड होगा दोस्तों, जो आपका आधार कार्ड होगा, आधार कार्ड से जो मोबाइल नंबर आपका लिंक है वही आपको लेकर के जाना है, क्योंकि आधार कार्ड आपका नंबर नंबर जो है उसमें जब सबमिट किया जाता है तो आपके जिस मोबाइल से वो लिंक होगा उस पर ओटीपी जाती है। ये ओटीपी उनको जानना बेहद ज़रूरी है, यही ओटीपी उनको चाहिए होती है। अगर ये वहाँ पर नहीं मिलेगा तो वो आपको वापस भेज देंगे, कोई ना कोई बताएंगे, या फिर बाद में जो है जब सारा प्रोसेस कंप्लीट होगा तब कहीं जो है आपको डेट एक चांस दिया जा सकता है। बट आपको इसमें रिस्क नहीं लेना है, क्योंकि बहुत से अभ्यर्थियों को T R E one point zero, T R E two point zero में इसी के लिए बाहर किया गया था। तो आपको ये साथ में लेकर के जाना है। आपके घर में जिस भी मोबाइल नंबर से कनेक्ट होगा आपका आधार कार्ड, बहुत से अभ्यर्थियों का कहीं फादर नेम मदर नेम से रहता है, तो आप उसी मोबाइल को लेकर के जाइएगा जिसके भी मोबाइल से होगा। अब दूसरा यहाँ पे आप देख सकते हैं अभ्यर्थी का चार फोटो चाहिए, सीटेट एसटीटी का अंक पत्र चाहिए, सीटेट का प्रमाण पत्र अगर नहीं है तो नहीं ले जाना है। मान लीजिए जिनका सीटेट का अंक पत्र नहीं होगा तो वो नहीं भी ले जा सकते हैं। स्टेट बैंक का चेकबुक या पासबुक, इसको लेकर के बहुत से अभ्यर्थियों के कमेंट आए थे कि मैम जो है हमारा जो चेकबुक है, हमारा जो पासबुक है, क्या वो स्टेट बैंक का होना ज़रूरी है? इसको लेकर के काफ़ी अभ्यर्थियों के कमेंट आए हुए थे। जैसे उनके बहुत से अभ्यर्थियों के यूनियन में होंगे, एच डी एफ सी में होंगे, अदर किसी भी बैंक में हो सकते हैं, लेकिन स्टेट बैंक में हर किसी का नहीं होता है। तो उनके यही कमेंट आए थे कि मैम क्या ज़रूरी है। तो दोस्तों देखिए, इसके लिए मैंने पूरा डिटेल जो है जानने की कोशिश की है। तो ये चीज़ें इससे यही निकल के आ रही हैं कि स्टेट बैंक में जो है यहाँ पे जो आपका प्रोसेस है, मान लीजिए सैलरी वगैरह का या जो भी है, तो ये आपके स्टेट बैंक में कोई इशू नहीं होता है, टाइम से सारा काम हो जाता है, टाइम से आपको सब कुछ मिल जाएगा। बट अगर आप अदर स्टेट का देते हैं तो वहाँ पर आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी, देरी होगी, कुछ ना कुछ इशू रहेगा। तो यही सारी चीज़ें हैं जिसकी वजह से आपको यही करवाना है, स्टेट बैंक का ही जो है यहाँ पे अकाउंट आप लोग जो लोग नहीं खोले होंगे खोल लीजिएगा। दूसरा यहाँ पे देख सकते हैं अगला जो है स्टेट बैंक पैन कार्ड आपका ज़रूरी है, आधार कार्ड तो दोस्तों ज़रूरी है ही, उसके साथ आपका पैन कार्ड भी होना ज़रूरी है, इसलिए आपको पैन कार्ड आधार कार्ड दोनों लेकर के जाना है। सभी प्रमाण पत्र का ओरिजिनल कॉपी लेकर के जाना है। आप देख सकते हैं जितने भी आपके प्रमाण पत्र हैं, जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, उसका ओरिजिनल कॉपी और आप उसका जिरोक्स भी रख लीजिएगा। ओरिजिनल कॉपी तो ठीक है, बट जीरोक्स भी रख लीजिएगा, कभी भी ज़रूरत पड़ सकती है। और यहाँ पे दोस्तों bpsc वाटर मार्क वाला भी प्रमाण पत्र की छायाप्रति भी लेकर के जाना है। वाटर मार्क वाला सभी प्रमाण पत्र bpsc वेबसाइट पर लॉगिन करने के बाद डैशबोर्ड से प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जैसा कि अगर हम वाटर मार्क की अगर बात करें तो ये वाटर मार्क अभी तो आप इसको छोड़ दीजिए क्योंकि अभी इनकी तरफ से जारी नहीं किया गया है। तो ये आपका अगर dv पहले होगी तो रिजल्ट से पहले जारी कर दिया जाएगा वाटर मार्क जो डॉक्यूमेंट्स है। अगर dv बाद में होगी तो रिजल्ट के बाद जारी किया जाएगा। तो इसको लेकर के आपको परेशान नहीं होना। बाकी जो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वो कंप्लीट रखिए। वाटर मार्क वाला जो प्रोसेस है ये bpsc की तरफ से किया जाएगा, इसलिए आपको इसको लेकर के बहुत ज़्यादा सोचना नहीं है। आ, बाकी ये थी दोस्तों इससे रिलेटेड पूरी जानकारी जो कि मैंने आप सभी को दे दी है। चाहे आप बिहार के स्टूडेंट हो या फिर अदर स्टेट के हो, सबका जो है अदर स्टेट, अदर स्टेट वालों के लिए जो है दोस्तों यहाँ पे निवास जाति ये सब नहीं लगेगा। बाकी जो आरक्षण का लाभ जो महिलाएं ले रहे हैं उनका जो है जो फादर नेम पर होना चाहिए, उनका एड्रेस भी वहीं का होना चाहिए, ये भी मेंशन किया गया है। तो जो भी महिलाएं हैं जो आरक्षण के लिए वहाँ पे अप्लाई की हैं तो उनका जो एड्रेस है और जो सब कुछ जो डॉक्यूमेंट्स है वो फादर नेम पे होना चाहिए, ये इनकी तरफ से बताया गया है। तो ये थी दोस्तों इससे रिलेटेड पूरी जानकारी जो कि मैंने आप सभी को दे दी। साथ ही दोस्तों सीटेट में आपका जो अदर स्टेट्स हैं उनका 90 नंबर 90 प्लस होना चाहिए और जो आ, जो महिला हो, मेल हो या फिर, फिर जो है फीमेल हो, 90 प्लस ही होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि फीमेल का जो है 82 प्लस रहेगा तभी जो है वो उसके लिए एलिजिबल होंगी। 82 प्लस वाले जो अभ्यर्थी अप्लाई किए थे टी आर ई 1.0 और 2.0 में, उनको जो है बाहर कर दिया गया, यानी 90 और 82 के बीच जिनका था, तो इसलिए आपका 90 प्लस होना चाहिए। वहीं एस टी टी की बात करें तो दोस्तों इसमें 75 प्लस अदर स्टेट होना चाहिए। तो ये थी इससे रिलेटेड पूरी जानकारी जो कि मैंने आप सभी को दे दी है। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं दोस्तों अब नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care. Video helpful लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, Wisdom Master चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ से जो भी न्यूज़ मिलेगी आपको ऑथेंटिक मिलेगी, ऑफिशियल मिलेगी। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.